नमस्कार, स्वागत है आपका अपने EXAMVAT में। जैसा आप जानते हैं CUET PG के रिजल्ट्स आ चुके हैं, यानी कि आपके जो स्कोर कार्ड है वो ऑफिशियली आ चुका है। ठीक है, आपका स्कोर कार्ड आ चुका है, आप अपना स्कोर कार्ड जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक अगर आपको नहीं मिला, आपने अभी तक चेक नहीं किया है तो Telegram में अवेलेबल है, वहाँ से ले लें। कुछ क्वेरीज आ रही थी व्हाट्सएप ग्रुप में मैंने देखा था, और साथ ही साथ हमारे Telegram चैनल में भी हमारी कुछ क्वेरीज आ रही थी। उन क्वेरीज पे मैं यहाँ आपसे बात करूँगा, और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ यहाँ पूछ लीजिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स के केवल कट ऑफ पे क्वेश्चंस होंगे। देखिए, कट ऑफ सब्जेक्ट वाइज लाना आसान है, अब केवल एक पूरे ग्रुप का लाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि सब्जेक्ट काफ़ी हैं और उन सब्जेक्ट्स के हिसाब से सारी लिस्ट बनाना, सारे डेटा बनाना थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो शाम तक हम कट ऑफ भी जारी कर देंगे। चलिए हम बात करते हैं बिना रुके कि कट ऑफ हाई रहेगा, लो रहेगा, क्या रहेगा, उन पर थोड़ा सा बात कर लेते हैं। देखिए, अब की बार जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें सबसे ज़्यादा कंपटीशन हमेशा की तरह जेएनयू में सबसे ज़्यादा है, बीएचयू में सबसे ज़्यादा है, डीयू में सबसे ज़्यादा है और यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद में सबसे ज़्यादा है। इनके अलावा बाकी यूनिवर्सिटीज़ में ऐसा कोई भी कट ऑफ को लेके ज़्यादा परेशानी नहीं आएगी। जिन स्टूडेंट के नब्बे नंबर हैं, सौ नंबर हैं, उनको भी कहीं ना कहीं एडमिशन मिलेगा। ठीक है, तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको एडमिशन नहीं मिलेगा तो चिंता मत करिए, मिल जाएगा। लेकिन उसके लिए आपको फिर कोई भी यूनिवर्सिटी में मैनेज करना पड़ेगा। ऐसे नहीं कि आप चाहेंगे कि मुझे यही चाहिए वही मिले आपको, ऐसा नहीं है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जेएनयू हो कोई भी हो, आपको पता है कि आपने टॉपर्स के नंबर देख लिए होंगे। टॉपर्स के पॉलिटिकल साइंस में देखेंगे अगर आप तो पॉलिटिकल साइंस का हाईएस्ट 270 है। यहाँ से आप कट ऑफ का एनालिसिस कर सकते हैं कि जनरल कैटेगरी आराम से 240 को टच करेगी, 240 आराम से टच करेगा। तो पहली चीज़ ये है। ठीक है, ऐसे ही बाकी सब्जेक्ट्स आप इंग्लिश में देखिए, इंग्लिश का ऐसा मैंने कहा था जेएनयू बहुत ज़्यादा हाई नहीं जाएगा, 180 प्लस रहने के चांसेस हैं, तो ये लगभग लगभग यहीं टिक जाएगा। ऐसे ही बाकी और सब्जेक्ट हैं, फिजिक्स की बात करें, फिजिक्स 170 180 वाले जेएनयू आ जाएंगे आराम से। ठीक है, अब हम बात करते हैं बाकी यूनिवर्सिटीज़ में क्या इंपैक्ट पड़ेगा। कई स्टूडेंट पिछले साल की कट ऑफ दे रहे हैं बाकी यूनिवर्सिटीज़ में। देखिए, पिछले साल तक क्या होता था, बाकी यूनिवर्सिटीज़ में जो कट ऑफ बनती थी वो 400 में से बनती थी। अब की बार कट ऑफ बन रही है सब में 300 में से, तो अब की बार कट ऑफ डाउन जाएगा। पिछले साल के स्कोर के हिसाब से कट ऑफ का एनालिसिस मत करो, जो कर रहे हैं उनको बोल दो भाई साहब थोड़ा पढ़ के आए। वेल, आगे बात करते हैं, सबसे ज़्यादा कोर्सेज आपको ऑफर करता है जेएनयू ऑफर करता है। इसके अलावा एक यूनिवर्सिटी और है बीबीएयू, बाबा भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी है, ये आपका लखनऊ में है, ये भी काफ़ी सारे कोर्सेज प्रोवाइड कराता है, और एक बीएचयू आपका, ठीक है, ऐसे ही आपका डीयू भी आता है। ये चार यूनिवर्सिटीज़ जिनमें बहुत ज़्यादा कोर्सेज अवेलेबल हैं, मैक्सिमम जिनको कहीं ना मिले इन तीन यूनिवर्सिटीज़ में, तो आप बीबीएयू ट्राई करना। ठीक है, दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो ध्यान रखना कि आप जब यूनिवर्सिटीज़ को अप्लाई करेंगे, क्योंकि कई स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि हमने केवल जेएनयू चुना था, कई कहेंगे हमने केवल बीएचयू चुना था, कईयों का कहना है कि हमने केवल डीयू चुना था। देखिए, हमने मेल डाला है एनटीए को, आप भी डाल सकते हैं मेल, और मेल इसलिए डाल दीजिए ताकि उसमें रिक्वेस्ट कर दीजिए कि भाई आप पोर्टल ओपन कर दीजिए जिसमें हम यूनिवर्सिटीज़ ऐड कर पाएँ, जिसमें हम यूनिवर्सिटीज़ ऐड कर पाएँ उस पोर्टल के थ्रू, ठीक है। तो आपके पास वो एक ऑप्शन रहेगा। इसके बाद हम बात करते हैं आपसे कि जब अगर आप न्यू यूनिवर्सिटीज़ को ऐड कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आपके पास ऑप्शंस ज़्यादा रहेंगे और उन ऑप्शंस के बेस पे आप एडमिशन ले पाएंगे, ठीक है। मैंने एक GOOGLE FORM डाला है, GOOGLE FORM में आप अपना स्कोर कार्ड ज़रूर डालिएगा, आपका क्या स्कोर कार्ड जो स्कोर रहा है वो मुझे पता चल पाए, और आपने कौन कौन सी यूनिवर्सिटी ऐड की है, जेएनयू की है, कौन कौन सी की, प्रॉपर उसमें कुछ डिटेल्स मांगी गई, उन डिटेल्स को प्लीज़ फिल कर दीजिएगा अगर आपको कंफर्टेबल फील करे उस GOOGLE FORM को फिल करने में। यहाँ पे आता है क्या न्यू यूनिवर्सिटीज ऐड कर सकते हैं, इसका मैंने बता दिया। आप एनटीए को मेल डालें, मेल आईडी मैं यहाँ पे मेंशन डिस्क्रिप्शन में कर दिया, आप वहाँ से जाके आप उसको मेल कर सकते हैं, अपना रिक्वेस्ट डाल सकते हैं कि प्लीज़ ओपन द पोर्टल, ठीक है। तो इसके पॉसिबिलिटीज़ 50-50% है, क्योंकि पहले ऐसा होता रहा है कि जब यूनिवर्सिटी ऐड नहीं होती थी या सीट्स खाली रहती थी तो ऐड करने का ऑप्शन आता था। इसके अलावा आपके ही सेम डाटा का यूज़ करके वो लोग आपको मैसेज कर सकते हैं, आपको मेल डाल सकते हैं, एनटीए यूनिवर्सिटीज़ वाले पर्सनली आपको मेल कर सकते हैं, तो आपको और भी ऑप्शंस मिल जाएंगे। सो इसके लिए ज़्यादा चिंता ना करें कि आपने यूनिवर्सिटी ऐड नहीं किया है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, रैंक का क्या सीन है। काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि रैंक नहीं आया हमारा। देखिए, जेएनयू के अंदर रैंक आता है, जेएनयू में क्या आता है, रैंक आता है। रैंक कैसे आता है, total number of students, rank कैसे निकलता है, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स और जो सिलेक्ट हुए हैं, यानी कि जो टॉपर्स हैं जिनका सिलेक्शन हुआ है, वो टॉपर ही कहूँगा क्योंकि मान लो 123 सीटें पीआईएसएम में, तो 123 लोग जो हैं वो टॉपर हैं, तो ये 123 तक एडमिशन जो लिया जाएगा वो रैंक हो गया, उसमें रैंक दिखाएगा 107वीं रैंक तक लिया है, ओबीसी वाइज ओबीसी का अलग रैंक दिखाएगा, एससी का अलग दिखाएगा, ठीक है। एक बहुत बड़ा सवाल आ रहा है कि हमने फॉर्म फिल करते हुए ईडब्ल्यूएस फिल कर दिया था, लेकिन हम जनरल में एडमिशन चाहते हैं क्योंकि हमारे पास ईडब्ल्यूएस नहीं है, बन नहीं रहा है। पप्पा अमीर हैं लेकिन हमने पहले भर दिया था क्योंकि हमें लगा था कि शायद बन जाएगा, तो अब मना कर दिया गया है कर्मचारियों के द्वारा कि आपका ईडब्ल्यूएस नहीं बनेगा। तो देखिए, आप जनरल में फॉर्म फिल कर सकते हैं और जब एडमिशन लें, अगर आप फिर वहाँ पे भी ईडब्ल्यूएस फिल कर देते हो एडमिशन टाइम पे जेएनयू जैसी यूनिवर्सिटीज़ में अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपको सिर्फ एक एप्लीकेशन देना होता है जिसमें लिखना होता है कि मुझे ईडब्ल्यूएस का कोई फ़ायदा नहीं चाहिए, प्लीज़ मेरा इसे हटा दीजिए और मैं आपको चीज़ें जो हैं वो जनरल कैटेगरी में ही रखना चाहता हूँ, ठीक है। इसके बाद हमारे आते हैं इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स आते हैं साथियों। कास्ट सर्टिफिकेट बहुत इंपॉर्टेंट है, ओबीसी वाले ध्यान रखना, एससी एसटी वाले मजे करें।
क्यों करें एस सी एस टी वाले मजे? क्योंकि आपको न्यू नहीं बनवाना है, आपका पुराना वाला चल जाएगा। बट ओबीसी वालों के साथ अलग लफड़ा है, क्योंकि ओबीसी की वैल्यू होती है सिक्स मंथ मैक्सिमम, मैक्सिमम एक साल होता है, वैसे तो एक साल तक चल जाता है, यानी कि आपके पास एक अप्रैल 2024 के बाद का होना चाहिए, ठीक है, फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद का होना चाहिए। अगर आप फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद का ओबीसी सर्टिफिकेट सबमिट करते हैं तभी वो एक्सेप्टेड होगा। तो ओबीसी वाले बनवा लें, आपके पास टाइम है। अगर at the time of application form अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं होता है तो एक चीज़ का ध्यान रखें आप यहाँ पे, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है साथियों, वो ये है कि जो सर्टिफिकेट है उसके लिए आप एक्सटेंशन डाल सकते हैं, अंडरटेकिंग ले सकते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। कास्ट सर्टिफिकेट बहुत इंपॉर्टेंट है। डोमिसाइल आपका ये यहाँ पे आधार कार्ड और बिजली का बिल भी चल जाता है। माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो आपको यूनिवर्सिटी या कॉलेज से मिलेगा ये इंपॉर्टेंट है। मार्कशीट आपका होना चाहिए। गैप सर्टिफिकेट, अगर आपका गैप है दो साल से ज़्यादा का तो गैप सर्टिफिकेट चाहिए। अब मैं एक चीज़ और बता देता हूँ चलते चलते आपको कि जो ये सर्टिफिकेट्स हैं, जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, इनमें सबसे इंपॉर्टेंट है आपका कास्ट सर्टिफिकेट। अगर आपका कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो आपका एडमिशन नहीं होगा, नहीं होगा मतलब नहीं होगा। अगर आपको कोई यूट्यूबर ये कह रहा है कि हम करवा देंगे, भैया उससे बात कर लीजिए, करवा दे तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन आज तक ऐसा हुआ नहीं है। जेएनयू में आप आएंगे, आपके पास ओबीसी का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए, ये भी ध्यान रखें, सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए, अगर सेंट्रल का नहीं है ये भी एक्सेप्टेड नहीं है, ठीक है। तो आपका एडमिशन प्रोसेस आगे ही नहीं बढ़ेगा, एडमिशन प्रोसेस ही आगे नहीं बढ़ेगा कास्ट सर्टिफिकेट के बिना। तो कास्ट सर्टिफिकेट मैंडेटरी, ठीक है। उसके अलावा एक्स्ट्रा मार्क्स वाला सीन मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कई बार क्या होता है, उसके रिगार्डिंग मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। वो सिर्फ जेएनयू वालों के लिए काम का, एक्स्ट्रा मार्क्स उन्हीं को मिलते हैं, बाकी वालों को कुछ नहीं मिलता है। बाकी दुआएं हैं जो सबको मिल ही रही हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट आता है, अगर आपने चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें यार, काफ़ी मेहनत कर, करते हैं और उसके बाद अगर आप सब्सक्राइब नहीं करते, लाइक नहीं करते, थोड़ा बुरा लगता है, तो सब्सक्राइब कर लें। और इसके बाद हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर अपना स्कोर कार्ड भेज दें और GOOGLE FORM जरूर भर दें, ठीक है। सॉरी, ज़्यादा नंबर कर दिया ऐड। तो एक तो ये है। उसके अलावा कट ऑफ जो है, कट ऑफ मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, इंग्लिश की जो है वो सबसे कम रहने वाली है अब की बार, सबसे बड़ा डाउनफॉल इंग्लिश में है। पॉलिटिकल साइंस में हाइक हुआ है तो 240 के आसपास रहेगा इसका। बाकी कट ऑफ पे एनालिसिस शाम को लेके आएंगे। और यहाँ पे अगर किसी को कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिए, मैं कोशिश करूँगा आपके सवालों को रिप्लाई करने का। और स्कोर कार्ड में अगर आपके नंबर कम है, नब्बे हैं, सौ हैं, एक सौ पचास हैं, भाई साहब बताना ज़रूर, आपके लिए कोई संभावना किसी विश्वविद्यालय में है तो उसके रिलेटेड वीडियो मैं यहाँ प्रोवाइड करा दूंगा, ताकि आपका साल बर्बाद ना हो। मेरा एक ही लक्ष्य है, आपका साल बर्बाद नहीं होना चाहिए। और हाँ, पेड काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है तो पेड काउंसलिंग आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि इतने सारे मैसेज आते हैं, सबको वन टू वन काउंसलिंग देना इम्पॉसिबल है मेरे लिए। तो प्लीज़ पेड काउंसलिंग ज्वाइन कर सकते हैं। इसको रिगा-, इसके रिगार्डिंग भी एक वीडियो शाम को मिल जाएगा। आप सबका शुक्रिया जुड़ने के लिए। आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पे पहली बार आए हैं और आपको लगता है कि आगे भी यूजफुल हो सकता है NET JRF के लिए, तो please subscribe this channel for more updates. Don't forget to like और लाइक ज्वाइन और Telegram चैनल, ताकि वहाँ पे आपको अपडेट्स मिल पाए। व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर डिस्क्रिप्शन में लिखा है। उसके अलावा हमारा GOOGLE FORM जो है वो प्लीज़ भर दें, ताकि हम आने वाले दिनों में आपके लिए सही से एनालिसिस कर पाएँ। Thank you very much, wish all.